हाँ तो नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों। मित्रों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि प्राचीन भारत में, यानी कि जब हमारा प्राचीन इतिहास रहा उस समय पूरे का पूरा भारत जो है सोलह भागों में बांटा था, यानी कि सोलह बड़े राज्यों में बांटा था, जिसे उस समय महाजन पद कहा करते थे। क्या कहा करते थे? महाजन पद। ठीक, अभी हम इसका मानचित्र में भी देखेंगे। देखिए बौद्ध ग्रंथ जो है अंगुत्तर निकाय इस और जैन ग्रंथ भगवती सूत्र, इन दो ग्रंथों से बताया जा रहा है इस स्थिति को। ठीक, कि प्राचीन भारत में सोलह महाजन पद हुआ करते थे। उनके नाम क्या है कि अक्सर महाजन पदों के नाम आपको मालूम नहीं रहते हैं, इसलिए मैं एक छोटी सी वीडियो क्लिप बना दे रहा हूँ। देखिए पहला है काशी, दूसरा है मगध, तीसरा है चेदी, और इधर से हमें गिनना चाहिए। पहला है काशी, दूसरा है कोसल, तीसरा है अंग, चौथा मगध, पांचवा वज्जी, छठा मल्ल, सातवां चेदी, आठवां वत्स, नौवां कुरु, दसवां पांचाल, ग्यारहवां मत्स्य, बारहवां सुरसेन और तेरहवां अस्मक, चौदहवां अवंती, पंद्रहवां गांधार, सोलहवां कंबोज। तो ये प्राचीन भारत में सोलह महाजनपद यानी कि सोलह राज्य हुआ करते थे। उस समय महाजनपद को राज्य कहा जाता था। अब देखिए हम यहाँ पे आपको बताने जा रहे हैं कि ये जो मैप है, तो मेरे एक दोस्त आ गए हैं, इनके साथ देखिए मैं यहाँ पे फील्ड में बना रहा हूँ अकेले, तो चलिए डिस्टर्बिंग के लिए कोई बात नहीं, मजाक में दोस्त में होता है। देखिए अब मैं आपको मैप दिखाने जा रहा हूँ, ठीक, और मैं आपको फ़ोटो भी शायद थोड़ा दिखा पाऊँ तो दिखा दूंगा। देखिए ये मैं इस जगह पे हूँ, अंधेरे में, अंधेरे में मैं वीडियो बना रहा हूँ अकेले में आकर, और सामने में मेरे दोस्त आ गए हैं, तो चलिए दिखा दिया ताकि आप भी पता कर सकें कि पोजीशन क्या है। देखिए मुसीबत से सभी को लड़ना पड़ेगा, चाहे हम हो चाहे आप हो। बात इतना होता है कि कोई डर जाता है और कोई लड़ जाता है, तो आपको भी लड़ना होगा। तो देखिए यहाँ पे महाजन पदों की भौगोलिक स्थिति, यह जो बात की अभी मैंने महाजन पद, यह छः सौ से पाँच सौ ईस्वी पूर्व की बात है। छः सौ से पाँच सौ ईस्वी पूर्व, यानी कि आज से लगभग पाँच सौ ईस्वी पूर्व उधर, और अभी हमारा चल रहा है दो हज़ार इक्कीस बाईस, ठीक। तो इतना हम जोड़ लीजिए कि पच्चीस सौ साल पहले का यह इतिहास मैं बता रहा हूँ। देखिए सोलह महाजन पद कहाँ कहाँ तक फैले थे। यह था अशोक के समय, सम्राट अशोक जो चंद्रगुप्त मौर्य, उस समय की बात हो रही है, ठीक। देखिए कंबोज, इधर अफगानिस्तान, पूरा का पूरा अफगानिस्तान ये है, पूरा का पूरा पाकिस्तान ये है, यानी कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ये हमारा पूरा का पूरा भारत, पूरा का पूरा बांग्लादेश, ये सारे जगह जो है कवर कर रहा था। कौन? उस समय के महाजन पद, यानी कि हमारे राजा पूरे के पूरे अफगानिस्तान से लेकर के पाकिस्तान से लेकर के पूरे के पूरे यहाँ हमारे बांग्लादेश से लेकर के इधर हमारा आ जाता है म्यांमार, इतने बड़े साम्राज्य पर एक छत्र राज करते थे।
देख रहे हैं ना कितना बड़ा एरिया था कवर किया हुआ, ठीक। और यहाँ पे देख भी रहे हैं कि महाजनपदों की भौगोलिक स्थिति। तो दोस्त बता रहा हूँ, जितने अगर कोई भी व्यक्ति ठान लेना चाहे, सम्राट अशोक हो चाहे आप ही क्यों ना हो, चाहे कोई भी स्त्री ही क्यों ना हो, जब वो ठान लेता है और उस पर आगे बढ़ जाता है तब उसे उसकी मंजिल मिल के रहती है। तो हमें इतिहास से सीख लेनी चाहिए इसी प्रकार के, और आपको आगे बढ़ना चाहिए। 16 महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली महाजनपद था मगध। मगध महाजनपद शक्तिशाली क्यों था, यहाँ पे मैं छोटी सी बात बताना चाहूँगा। देखिए, मगध जो महाजनपद था ना, इसके पास सबसे बड़ी भूमि थी और गंगा नदी के किनारे बसा था, जिसके कारण इसकी ज़मीन उपजाऊ थी और खेती अच्छा होता था। और इसके पास जंगल अच्छे थे, जिससे के कारण जो है जंगल में हाथी सेना, गज सेना जिसे बोलते हैं, उनके अच्छा था। और साथ ही यहाँ की जो यहाँ पे लोहे के खान पाए गए थे उसी ज़माने में, ठीक, लोह अयस्क के खान, जिसके कारण पूरे भारत को यह लोहा दे रहा था, पूरे भारत को। और इसी कारण यहाँ का जो व्यापार था काफ़ी बढ़ गया था और मगध काफ़ी फेमस हो गया था उस ज़माने में। मगध सबसे शक्तिशाली था, जो कि वर्तमान बिहार और झारखंड का एरिया आता है। और वज्जी जो है यह उस समय भी स्वतंत्र राज्य था, स्वतंत्र। और ये सभी जो अधिकांश थे यहाँ पे दो प्रकार के महाजनपद हुआ करते थे। एक प्रकार जिसमें राजाओं का शासन होता था और दूसरा वे जो स्वतंत्र थे, जिसमें सारा कुछ जो अभी चल रहा है चुनाव के द्वारा जीता जाता था, बस उसी प्रकार दो प्रकार के राज्य हुआ करते थे, एक स्वतंत्र और एक होता था राजतंत्र, स्वतंत्र और राजतंत्र। तो ये छोटी छोटी सी वीडियो मैं आपके लिए ज्ञान की भरी हुई वीडियो लाता रहूँगा। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। और अगर कोई दोस्त आपके जैसा पढ़ने में थोड़ी सी भी रुचि लेता हो तो प्लीज़ उन तक वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और लाइक करते जाइएगा। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, क्योंकि जान है तभी जहान है। जहान मतलब दुनिया, ठीक ना। आपका जान नहीं रहेगा तो दुनिया किस काम की। तो धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।